Success Mantra. We shape future.
Good evening to all of you. Uh, today we are starting our new session जहां हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जिसमें हम जो करंट की न्यूज़ चल रही हैं, जो करंट के टॉपिक्स चल रहे हैं उसको डिटेलिंग में समझेंगे, उसको जानेंगे, उसके पीछे की थ्योरी क्या है, उसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है। तो आप लोगों से यही अपेक्षा है कि आप अपना पूरा फोकस इस तरफ डाइवर्ट करें। So this is a major topic, अभी रिसेंटली चर्चाओं में था, Great Nicobar Development Plan. गवर्नमेंट ने ये ऐलान किया है कि हम जो अंडमान निकोबार आइलैंड्स हैं उसमें से एक निकोबार आइलैंड है, उसको हम क्या करेंगे, डेवलप करेंगे। अभी तक वो जिस, जिस तरह से था उसमें हम नए तरीके से रिसोर्सेज को यूज़ करके, यूटिलाइज करके उसको, उसका डेवलपमेंट करेंगे, उसका विकास करेंगे। तो अभी तक क्या विकास नहीं हो रहा था वहाँ पे? बिल्कुल हो रहा था। अभी जो विकास था वो हम देखिए वहाँ पर मेनली ट्राइबल एरिया है, तो वहाँ पे अभी तक गवर्नमेंट की ये पॉलिसी रही थी कि वहाँ पर क्योंकि नेचुरल तरीके से वेजिटेशन था, लोग रह रहे थे, ट्राइबल कम्युनिटी वहाँ पर निवास कर रही थी, रह रही थी, हैबिटेट थे, तो उसको अनटच रखा जाए, उसको ज़्यादा छुआ ना जाए, उसको छेड़ा ना जाए। लेकिन अब गवर्नमेंट ने ये ऐलान किया है कि निकोबार आइलैंड को हम क्या करेंगे, रिवैम्प करेंगे, उसको डेवलप करेंगे, वहाँ पर नई कॉलोनी बसाएंगे, नया सोलर प्लांट लगाएंगे, एक कंटेनर शिपमेंट लगाएंगे। तो उसको हम जानेंगे अभी कि ऐसा क्यों कर रही है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के इसके पीछे क्या लॉजिक है, क्या तर्क है, वही हम समझना है कि ये क्यों इतना इम्पोर्टेंट हो गया आज के टाइम पे कि ये आजकल न्यूज़ में इतना छाया रहता है कि निकोबार आइलैंड को डेवलप किया जा रहा है। ओके, तो आ, सबसे पहले तो पता होना चाहिए कि भाई ये आ, ग्रेट निकोबार आइलैंड है कहाँ पे। तो जैसे कि आप देखते होंगे कि ये इंडिया का मैप है, से आप देख पा रहे होंगे कि ये इंडिया का मैप है। तो इंडिया के मैप में इधर लक्षद्वीप है और इधर अंडमान निकोबार है। इसको एनहांस किया गया है, तो ये सेक्शन अंडमान निकोबार का आया है। Okay, as you can see that this is the portion of the Andaman Nicobar. So Andaman Nicobar में this area particularly Andaman and this section is known as Nicobar Islands. Okay, 10 degree channel जो है अंडमान और निकोबार को क्या करता है, सेपरेट करता है। तो 10 डिग्री चैनल जो है वो एक डिफाइंड बाउंड्री मानी जा सकती है। इट्स नॉट पर्टिकुलर, एक वाटर, एक तरह से वाटर का जो है, जो एक जॉइंट पॉइंट है, जिसे 10 डिग्री चैनल क्यों कहते हैं वो अभी मैं बताता हूं आपको। देखिए ये अर्थ इस तरह से होती है, तो अर्थ में ये 0 डिग्री लैटिट्यूड है। ओके, उसके बाद फिर 10, 30, ओके, अब यहाँ तक 90 तक जाएगा। ओके, तो ये जो, आ, आ, ये जो आ, वाटर बॉडी है, ये जो जो इनको सेपरेट कर रही है अंडमान को निकोबार से, ये 10 डिग्री लेटीट्यूड पे लाई करती है, तो दैट्स व्हाई वो called it 10 degree channel. Okay, getting good. तो 10 डिग्री चैनल के सदर्न पोर्शन में आप देखेंगे तो निकोबार आइलैंड्स का क्या है, आ, समूह है, आ, उनका ग्रुप है, और उसमें जैसे एक कार निकोबार है, ओके, वैसे ही आ, आ, एक जो फारदेस्ट साउथेस्ट हमारा आइलैंड है उसको हम नाम दिया है that is Great Nicobar Island. Okay, इसका ज्योग्राफिकल लोकेशन आप बिल्कुल जरूर याद रखिए, ज्योग्राफिकल लोकेशन पूछा जा सकता है, हो सकता है दिमाग में होना चाहिए। जैसे कि अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया का जो तमिलनाडु, कन्याकुमारी, तमिल तमिलनाडु में कन्याकुमारी, तो 8 डिग्री 4 मिनट से जम्मू कश्मीर के अगर नॉर्थ ईस्ट पॉइंट की हम बात करें 37 डिग्री 6 मिनट तक, ये लेटीट्यूडनल रेंज है किसकी, इंडिया की, इंडिया के मेनलैंड की। 8 डिग्री 4 मिनट्स से लेकर 37 डिग्री 6 मिनट्स तक, मींस यहाँ अगर हम ये अर्थ है और अर्थ पे अगर ये 0 डिग्री लेटीट्यूड है तो इंडिया को अगर हम मेंशन करना चाहें तो कहाँ मेंशन करेंगे, ये 8 डिग्री 4 मिनट से 37 degree 6 minute. Okay, but Great Nicobar जो आइलैंड है हमारा वो 8 डिग्री से भी नीचे साउथ में, ये देखिए आप थोड़ा नीचे निकला हुआ है, कन्याकुमारी आइलैंड से भी, कन्याकुमारी पॉइंट से भी नीचे की तरफ काफी डिस्टेंस है, तो ये इतनी दूर अगर हम देखें यहाँ, ये दिस इज द पॉइंट, तो ये इसका जो पर्टिकुलर लोकेशन है वो स्पेसिफिकली अगर आप देखें तो 7 डिग्री 03 मिनट्स नॉर्थ इतना आएगा। Okay, are you getting और नॉट? ओके, तो कहने का मतलब ये है कि geographical location of Great Nicobar is something like 7 degree north from the 0 degree latitude of the earth. Okay, अब हम देखेंगे कि भाई जो ग्रेट निकोबार आइलैंड है उसके अंदर का ज्योग्राफिकल ओवरव्यू अगर हम देखना चाहें तो हम देखेंगे कि उसके अंदर जी सॉरी ये पिक्चर थोड़ा ब्लर हो गया है, बट आप इसको ध्यान से समझिए, ये ग्रेट निकोबार है, ये जो ग्रेट निकोबार हमने यहाँ देखा है इसको अगर हम एनलार्ज करेंगे तो we will get, we will get this. Okay, ये इस ग्रेट निकोबार आइलैंड में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको समझना है, ध्यान से समझना है, उसको मार्क भी करना है, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। क्या क्या हो सकता है कि कौन सा एरिया डेवलप किया जा रहा है, पहले तो हमें समझना है कौन सा एरिया डेवलप करने का प्लान है। तो कोस्टल एरिया, ये एरिया डेवलप करने का प्लान है, इतना एरिया डेवलप करने का प्लान है गवर्नमेंट का। क्या क्या डेवलपमेंट होगा उसमें हम समझेंगे अभी, है ना। जो गवर्नमेंट प्लान लेके आई है Great Nicobar, Great Nicobar Development Plan, उसमें कौन इस एरिया को डेवलप किया जा रहा है और क्या-क्या बनाया जाएगा वो अभी हम समझेंगे। चार चीजें बनाई जाएँगी वो अभी हम समझेंगे, लेकिन मैं आपको लोकेशन वाइज बता दूँ कि इस एरिया को हम क्या करने वाले हैं, डेवलप करने वाले हैं। इस एरिया को अगर हम देखें, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया और ये वाला एरिया, ओके। ये अगर आप एरिया देखें, दिस इज गलाथिया बे, नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है गलाथिया बे कहाँ लाई करती है, तो गलाथिया बे जो है ग्रेट निकोबार में लाई करती है। This is Campbell Bay, Campbell Bay, this is Galathea Bay, okay. ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो गलाथिया बे कहाँ है, कैंपबेल बे कहाँ है, है ना, बे मतलब समझते हैं ना, ओके गुड। तो गलाथिया बे, कैंपबेल गे बे, ये ग्रेट निकोबार में, अंडमान निकोबार जो आइलैंड्स का जो ग्रुप है उसमें क्या है, लोकेट करता है, ओके। इसके अलावा और कौन से इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल टर्म्स हो सकते हैं जो पूछे जा सकते हैं, जैसे कि एक यहाँ फेमस रिवर बहती है जो आप शायद हार्डली कोई जानता हो, अमृत कौर रिवर है ना, फेमस लेडी रही है इंडियन हिस्ट्री में, तो उनके नाम पे है अमृत कौर रिवर। एक और है अलेक्जेंड्रिया रिवर, ओके। तो इस तरह से जो फेमस रिवर्स हैं वहाँ की, फेमस बे हैं, उनके बारे में आपको सर्च ध्यान रखना चाहिए, थोड़ा सर्च करना चाहिए, उनको दिमाग में रखना चाहिए कि इसके बारे में पूछा जा सकता है। इसके अलावा एक बहुत फेमस यहाँ पे माउंट थुलियर करके यहाँ पे एक माउंटेन है, माउंट थुलियर, ओके। तो ये पूछा जा सकता है कि माउंट थुलियर कहाँ पे है, है ना, तो जल्दी से याद नहीं आएगा अगर आपने नहीं पढ़ा है कि माउंट थुलियर कहाँ लोकेट है। तो these are the geographical terms जो आपको याद होने चाहिए, आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, तो ये आपके दिमाग में होना चाहिए। तो इस आई थिंक मैंने सफिशिएंट आप लोगों को ग्रेट निकोबार का जो है ओवरव्यू दे दिया है, कहाँ लाई करता है, उसकी ज्योग्राफी क्या है। एक थोड़ा सा एथनिसिटी पे और बात करेंगे तो जो ग्रेट निकोबार आइलैंड है वहां पर मेनली रहने वाले लोग जो हैं वो ट्राइबल लोग हैं, ओके, ट्राइब्स रहती हैं वहां पे। तो ट्राइबल लोग रहते हैं, ट्राइब्स रहती हैं, तो कौन कौन सी ट्राइब्स रहती हैं साहब? तो दो ट्राइब्स मेनली वहां पर रहती हैं, Shompen, okay, Shompen and second one is Nicobari. तो ये दो ट्राइबल कम्युनिटी वहां पर रहती है, ज्यादा उनका नंबर नहीं है हार्डली, जहां तक मुझे, अगर मैं बी स्पेसिफिक की बात करूं तो टू थर्टी पीपल में भी, पीपल यस दो सौ तीस लोग वो शोम्पेन के होंगे, तो hardly seven hundred to one thousand people वहाँ पे जो है निकोबारी ट्राइब्स के रहते होंगे। प्रिमिटिव है काफ़ी, उनका अनटचेबल है और मेन डेवलपमेंट के जो मेन एजेंडा है, डेवलपमेंट के जो मेन कोर एरियाज हैं, उनका इन्वॉल्वमेंट उससे बहुत कम है। तो गवर्नमेंट अभी तक उनको प्रिजर्व करके रखती थी, उनको ज़बरदस्ती, दो तरीके हैं, या तो किसी को ज़बरदस्ती आप खींच लाइए डेवलपमेंट में की रेस में कि भैया आ जाइए आप, हम भी, हम लोग अब हम 1947 में हम आज़ाद हुए, आप भी आज़ाद हो गए। अब वो जब प्रिमिटिव क्लास में हो तो उन्हें क्या पता आज़ादी का मतलब क्या है। तो गवर्नमेंट ने उनको छोड़ दिया कि ठीक है अब इनको आप इवोल्व होने दीजिए और धीरे धीरे समय के साथ ये क्या हो जाएंगे, मैच्योर हो जाएंगे, तो तब हम जो है इनको आ, बताएंगे कि भाई इंडिया क्या चीज़ है। <laughs> तो शायद अब ये समय आ गया, 75 इयर्स बीत के, तो गवर्नमेंट को लगा कि सोशल डेवलपमेंट की भी ज़रूरत है और इसलिए गवर्नमेंट जो है ये प्लान लेके आई है। नाम क्या है प्लान का? Great Nicobar Development Plan. ठीक है, ओवरव्यू थोड़ा बहुत I think आपको समझ में आया होगा। तो अब हम समझेंगे कि ये प्लान है क्या, इसमें होना क्या है, है ना, what is plan about. Okay okay, ध्यान से समझिए, गवर्नमेंट ने ये प्लान अप्रूव कब किया है, तो ये डेट आपसे पूछी जा सकती है, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई 2021 को गवर्नमेंट ने ये प्लान क्या किया, अप्रूव किया। गवर्नमेंट जब कोई भी प्लान अप्रूव करती है तो पूरे उसके लिए मिनिस्ट्री उससे सर्वे करती हैं, पूरा जो महकमा होता है प्रशासन का एडमिनिस्ट्रेशन उस पर सर्वे करता है, है ना, और उसके बाद ही उस प्लान को क्या किया जाता है बजट में या फिर पॉलिसीज के थ्रू क्या किया जाता है, प्रोपोगेट किया जाता है। तो this is the date twenty fifth of May two twenty twenty one, जब गवर्नमेंट ने बोला कि आ, हमें जो है इस तरह के आ, प्लान को क्या करना चाहिए, हमें इसको एग्जीक्यूट करना होगा। तो करना क्या है भाई, क्या उस प्रोजेक्ट में किया क्या जाएगा? तो उस प्रोजेक्ट में जो डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट है उसमें मेनली चार प्रोजेक्ट जो हैं, मेजर प्रोजेक्ट हैं जिसको हम गवर्नमेंट बनाने की सोच रही है। तो फर्स्ट जो प्रोजेक्ट है वो ये है, ध्यान से समझिए, this is short term ICTT। Okay, यही से याद रखिएगा आप, इसका फुल फॉर्म ये है, ध्यान समझिए, international container transshipment terminal. Okay, international container transshipment terminal. एक ऐसा टर्मिनल बनाया जाएगा जो क्या काम करेगा, वहां पर कंटेनर उतर जाएं, वहां से कंटेनर को भरा जाए। समझिए कि इस तरह से एक कोस्ट है कोई, और यहां पर आप एक क्या करा रहे हैं, पोर्ट बना रहे हैं, और उस पोर्ट में आप क्या बना दें, एक टर्मिनल बना दें जहां पर शिप्स आए और वो क्या करें, अपने कार्गो को उतार दें और जो डिजायर्ड कार्गो है उसको कैरी करें और वापस चले जाएं। तो ऐसा एक बहुत बड़ा कंटेनर टर्मिनल बनाने का गवर्नमेंट का प्रस्ताव है, जिसकी कैपेसिटी कितनी होगी, 14.2 मिलियन टी, है ना। ये कार्गो यूनिट का एक माप होता है, ट्रिलियन यूनिट समझ लीजिए ऐसे कि काफी हैवी कैपेसिटी का जो आईसी टीटी एक टर्मिनल वहाँ पर बनाया जाएगा। होगा क्या इससे बेनिफिट क्या होगा, आप समझेंगे इस बात को। थोड़ा सा तो आप लोगों को समझ में आ ही रहा होगा कि भाई देखिए कोई भी कंट्री हो उसके डेवलपमेंट के लिए दो चीजें चाहिए, है ना, तो पैसा और दूसरा पावर। पैसा अच्छा आता रहे और पावर हमारी बनी रहे, हर देश यही चाहता है। तो इंडिया का मैप अगर आप देख रहे होंगे, जो मैंने अभी लोकेशन बताई, और ग्रेट निकोबार का आप आइलैंड का अगर आप लोकेशन ध्यान से देखें तो आपको समझ में आएगा जो ग्रेट निकोबार आइलैंड है वो इंडियन ओशन में इतना इंपॉर्टेंट जगह पर लोकेट है कि वहाँ से उस पूरे इंडियन ओशन में क्या रखी जा सकती है, नजर रखी जा सकती है। ध्यान से देखिए, एक बार फिर से मैं समझा देता हूँ। देखिए ये मान लीजिए इंडिया है और ये है ग्रेट निकोबार, ओके, ये श्रीलंका है और ये मालदीव है और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या है, आसियान कंट्रीज है, ये इंडोनेशिया, मलेशिया, ओके, ये। तो ग्रेट निकोबार की आप स्ट्रेटेजिक लोकेशन अगर आप देखें, दिस, ये ग्रेट निकोबार है, इसकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन देखिए, देखिए ये इंडियन ओशन है और इंडियन ओशियन से जितनी डिस्टेंस इसकी इंडिया से नहीं है, ज्यादा डिस्टेंस है इंडिया की, उतनी उससे बहुत कम डिस्टेंस इसकी इंडोनेशिया से। देखिए अभी हम एक स्लाइड के थ्रू जाएँगे, ये देखिए आप, ये देखिए, ये इंडिया का मेनलैंड हो गया कोलकाता, ओके, ये चेन्नई है और ये अंडमान निकोबार है और यहाँ ग्रेट निकोबार है, ओके। और ग्रेट निकोबार के इधर आसियान कंट्रीज हैं, आसियान कंट्रीज हैं, ये इंडोनेशिया आ गया, मलेशिया आ गया, ये बैंकॉक, थाईलैंड और ये ओके इंडो चाइना जो प्रायद्वीप है, ये वाला सेक्शन है। तो ग्रेट निकोबार से अगर हम इंडिया के मेनलैंड की बात करें तो वो लगभग बारह हजार किलोमीटर, सॉरी बारह सौ किलोमीटर है, ओके। और कोलकाता से अगर बात तो ये भी लगभग बारह सौ किलोमीटर है इधर, जबकि इधर हार्डली यहाँ पर ये डिस्टेंस अगर आप देखो तो केवल कितनी है, 150 किलोमीटर, हार्डली 150 किलोमीटर। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हमें इस एरिया में अपनी स्ट्रेटेजिक लोकेशन बनानी है, इस पे कंट्रोल रखना है, इस पे नजर रखनी है, तो यहाँ से रखना पास होगा कि यहाँ से रखना पास होगा? ऑब्वियसली बात यहाँ से रखना पास है, मैं यहाँ से केवल डेढ़ सौ किलोमीटर दूर। तो दैट्स वाई गवर्नमेंट का ये प्लान है कि हम इस डेवलप, इस आइलैंड को क्या करेंगे, डेवलप करेंगे, और उस डेवलपमेंट के थ्रू हम क्या करना चाहेंगे कि भाई यहाँ पर इकोनॉमिक डेवलपमेंट करेंगे और उसके चलते चलते हम साथ ही साथ स्ट्रेटेजिक डेवलपमेंट। अब समझ में आएगा ये स्ट्रेटेजिक क्या, स्ट्रेटेजिक स्ट्रेटेजिक मैं बोल रहा हूं बार बार, बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म है, स्ट्रेटेजिक वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ में आएगा, अभी मैं समझाता हूं। देखिए स्ट्रेटेजिक का मतलब होता है जब आप डिफेंस, मारपीट, लड़ाई झगड़ा, है ना? कौन सबसे अच्छा दोस्त है जो केवल खाए पिए मजाक करे या जो फिर लड़ाई झगड़े में भी आपके काम आए, है ना? तो उस मुसीबत के वक्त भी आपके काम आए। तो स्ट्रेटेजिक रिलेशन जिस दोस्त के साथ होंगे वही सबसे अच्छी दोस्त होगा, वही सबसे बढ़िया दोस्त होगा। बाकी सब तो दुनिया ऐसी है, है ना, चलती रहती है। तो कहने का मतलब ये है कि स्ट्रेटेजिक रिलेशन मेंटेन करना हर देश की क्या होती है, जो प्राथमिकता होती है, उसका प्राइम कंसर्न होता है। क्यों होता है? क्योंकि बगल वाले देश क्या करेंगे, फिर काउंटर करेंगे, आपको परेशान करेंगे। और हमारा एक पड़ोसी ऐसा है भी, नाम क्या है उसका? चाइना। तो राइज ऑफ चाइना, ये देखिए, rise of China, aggressive behaviour of China, okay. और चाइना की एक आपने पॉलिसी अगर सुनी हो, उसका नाम है OBOR, ओके। ओबी, चाइना की एक पॉलिसी है, उसका नाम क्या है? OBOR, one belt one road initiative. इसके थ्रू वो क्या कर रहा है? सिल्क रूट को, एक सिल्क रूट उसने बनाया है जो सड़क के थ्रू इस तरह से यूरोप तक जा रहा है, और एक जो है ओशियन के थ्रू जो है वो इस एरिया को कनेक्ट कर रहा है। तो OBOR जो पॉलिसी चाइना ने लाई, उसने भारत के क्या करा, कान खड़े कर दिए। क्यों भाई? चाइना तो इस OBOR बेल्ट के थ्रू जगह जगह, श्रीलंका में, मालदीव में, इंडोनेशिया में, जगह जगह अपने क्या बना रहा है, पोर्ट्स बना रहा है। और धीरे धीरे चाइना भारत को क्या करने की कोशिश कर रहा है, घेरने की कोशिश कर रहा है। तो इंडियन गवर्नमेंट ने भी ये प्लान बनाया कि हम इस OBOR पे नजर रखने के लिए, इस एरिया में अपनी स्ट्रेटेजिक वैल्यू मेंटेन करने के लिए, इस एरिया में अपनी प्रेजेंस को नोटिफाई कराने के लिए हमें अब ग्रेट निकोबार प्लान को क्या करना पड़ेगा, डेवलप करना पड़ेगा। इसीलिए गवर्नमेंट इस डेवलपमेंट प्रोग्राम के थ्रू एक नया प्रोजेक्ट लेके आई है। ओके, उस प्रोजेक्ट का नाम क्या है? Great Nicobar development plan. समझ में आया कि नहीं आया? थोड़ा बहुत समझ में आया होगा, बाकी अभी हम दोबारा फिर से आ, जब स्लाइड्स में जाएंगे तो वहां हम देखेंगे कि ये क्या है। ओके, ध्यान से देखिए। यस, तो इसमें एक आईसी सॉरी एक आईसीसीटी को डेवलप किया जा रहा है, एक आईसीसीटी टर्मिनल को डेवलप किया जा रहा है। उसमें कार्गो फैसिलिटी होगी, कंटेनर्स को उतारना, उनको चढ़ाना। तो इससे होगा क्या, इस पूरे एरिया में जो इंडियन ओशन है उसमें अरब कंट्रीज से, ध्यान से समझिए, Arab countries, Middle East countries, जो इसमें सऊदी अरब है, बहरीन है, कतर है, ओमान है, है ना, ये सब देश, है ना, गल्फ कंट्रीज, खाड़ी के देश, वहां से भारी मात्रा में पेट्रोलियम वगैरह और वहां से उस इंडियन ओशन के थ्रू होकर ट्रैवल करता है। उसका क्या है, ट्रेड होता है। तो गवर्नमेंट का ये प्लान है कि अगर हम ग्रेट निकोबार आइलैंड में क्या करते हैं, ग्रेट निकोबार आइलैंड में अगर हम कंटेनर फैसिलिटी को अगर बना देते हैं तो वहाँ से लोडिंग अनलोडिंग करा के हम क्या कर सकते हैं, ट्रेड में हेल्प कर सकते हैं, उससे रिवेन्यू भी कमाया जा सकता है। अपना ट्रेड तो होगा ही होगा, दूसरों को फैसिलिटी देंगे। भाई हम रास्ते में जा रहे थे, रास्ते में एक जगह ढाबा पड़ा, पेट्रोल पंप पड़ा, तो लोग उतरेंगे, रुकेंगे, खाएँगे पिएंगे, जाएँगे, है ना। तो वहाँ पर क्या होगा, बिजनेस बनेगा, वहाँ पर क्या होगा, डेवलपमेंट होगा, उस एरिया का डेवलपमेंट होगा। इसलिए गवर्नमेंट ने एक ये कंटेनर ट्रांसशिपमेंट टर्मिनल बनाने का वहाँ पर प्रस्ताव रखा है। समझ में आया? ठीक है। वो भाई साथ साथ में हमारा आसियान कंट्रीज से भी व्यापार होता है, हमारा खुद यहाँ पर इंडियन ओशन से बहुत बड़ी मात्रा में पेट्रोलियम का क्या होता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है, तो हमारे खुद के लिए भी वो क्या है, बेनिफिशियल। तो ये पहला पर्पस है और इस प्लान के अंदर होने वाला कंस्ट्रक्शन है जो सर, सरकार जो है, गवर्नमेंट जो है इसको आगे बढ़ाना चाह रही है, आईसीटीटी। ओके, सेकंड काम किया गया, ये तो पहला काम किया जाएगा, पहला काम ये किया जाएगा। चार बनाने हैं ना टोटल, आई जो Great Nicobar Development Plan में टोटल कितने प्रोजेक्ट बनने हैं, चार बनने हैं। तो उसमें से पहला कौन सा है, आईसीटीटी। अब सेकंड क्या होना है भाई, जब कभी आप किसी एरिया में इतना बड़ा कंटेनर शिपमेंट बनाने की सोच रहे हो, टर्मिनल बनाने की सोच रहे हो, तो उसको किस चीज की जरूरत और चाहिए? क्या केवल टर्मिनल जो हैं वो केवल शिप से ही होते हैं, ओनली फ्रॉम शिप्स, और किसी से नहीं होता? जो कंटेनर आना जाना है, माल की आवाजाही है, क्या केवल शिप से होती है? नहीं, एक और चीज है जिससे होती है, रोड से नहीं होगी। भाई रोड से कैसे हो जाएगा? भाई इंडियन ओशन में एक आइलैंड है, वहाँ तक रोड कैसे बना दो? रोड नहीं बना सकते। तो पहला क्या हो गया, एक टर्मिनल बनाया जो शिप को फैसिलिटेट करेगा, और दूसरा जो होगा वो किसको करेगा, एरोप्लेन को करेगा। ओके, तो एयरप्लेन्स जो हैं वो सेकंड जो फैसिलिटेटर होंगे जो उस एरिया में कंटेनर्स को ला सकते हैं, ले आ सकते हैं। तो भाई जब हम ये शिप्स बना रहे हैं तो एरोप्लेन का क्यों बना रहे हैं? अरे भाई एरोप्लेन्स के थ्रू मूवमेंट फास्ट होता है ना, सैनिकों को उतारना पड़, पड़ गया, कोई ऐसा कंटेनर जिसको तेजी, आ, कोई ऐसा शिपमेंट जिसको तेजी से वहाँ पर डिप्लॉय कराना है, कोई ऐसी चीज जिसको जल्दी से वहाँ से लिफ्ट ऑफ कराना है, तो वो शिप से तो बहुत समय लगेगा, शिप्स तो बहुत धीरे चलते हैं कंपेयर टू एरोप्लेन। तो इसीलिए साथ ही साथ हम क्या बनाएँगे, एक ग्रीन फील्ड, ध्यान से इस वर्ड को मैं भी समझाऊँगा, green field international airport design किया जाएगा। ये इस डेवलपमेंट प्लान का दूसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो गवर्नमेंट वहाँ पे बनाएगी। ये ग्रीन फील्ड क्या है भाई? ग्रीन फील्ड का मतलब देखिए दो प्लान होते हैं, जब भी कोई प्लान एग्जीक्यूट होता है, कोई डेवलपमेंट प्लान एग्जीक्यूट होता है, तो दो ही तरीके से हो सकता है, या तो आप जीरो से बनाओ या फिर वो कुछ पहले से बना हुआ है उसको फिर आप बनाओ, या तो जीरो से हंड्रेड बनाओ या फिर आप दस से हंड्रेड बनाओ या ट्वेंटी से हंड्रेड बनाओ। समझाता हूँ मैं, देखिए ये एक जमीन थी, यहाँ पर कुछ नहीं बना हुआ, ये ब्लैंक है, पूरा ब्लैंक है। इस पर हम नींव डाल के बनाएँगे तो दैट इज ग्रीन फील्ड।
अगर इस जमीन पर ऑलरेडी कुछ बना हुआ था और उसको हटाकर या उसी के ऊपर फिर से बनाएंगे तो दैट इज ब्राउन फील्ड। ओके, दो हैं, ग्रीन फील्ड ब्राउन फील्ड। तो अगर जीरो से बना रहे हैं दैट इज ग्रीन फील्ड, और अगर थोड़ा सा पहले से ही है वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको हम रिवैम्प कर रहे हैं, उसको नेक्स्ट लेवल पर, दैट इज ब्राउन फील्ड। लेकिन यहाँ पर क्या है, क्योंकि ग्रेट निकोबार आइलैंड में अभी तक कोई डेवलपमेंट नहीं वहां पे इस तरह से नहीं था। क्यों नहीं किया था? क्योंकि हम नेचुरल जो वहां पर स्पीसीज थी उनको, उनके, उनके थ्रेट से हम, उनको थ्रेट था और हम डरते थे कि वहां पर अगर हम डेवलपमेंट ले आएंगे तो वहां पर दिक्कत हो सकती है। अभी हम देखेंगे, कंसर्न्स भी देखेंगे आगे, तो उनको दिक्कत होगी, ये हो, कोरल रीफ्स हैं उनको दिक्कत हो सकती है, मैनग्रोव है वो उनको दिक्कत, इसलिए गवर्नमेंट ने अभी तक अनटच रखा था उस जगह को। लेकिन अब प्लान चेंज है, तो ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट में एक एयरपोर्ट वहां पर क्या किया जाएगा, बनाया जाएगा। ये वहां पर क्या है, सेकंड चीज डेवलप होनी है। पहला क्या डेवलप होना है, आईसी, पहला क्या डेवलप होना है, आईसीटीटी, और दूसरा क्या डेवलप होना है, एक एयरपोर्ट, ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट डेवलप होना है। ओके, अभी समझाऊंगा मैं, मैप में भी इसको मैपिंग कर दूंगा ताकि आपको बिल्कुल समझ में आए कि कहां पर क्या बनने वाला है। तीसरा प्रोजेक्ट ये दूसरा हो गया। तीसरा इंफ्रास्ट्रक्चर क्या बनने वाला है, तो तीसरा इंफ्रास्ट्रक्चर बनने वाला है टाउनशिप। अरे भाई इतने लोग यहाँ काम करेंगे, यहाँ काम करेंगे तो वो रहेंगे कहाँ, और उसके आसपास एक टाउनशिप भी बनाई जाएगी। होता है कि नहीं होता? छावनियां सुनी आप लोगों ने, आर्मी की छावनियां होती हैं, टाउनशिप होती हैं। ओके, तो वो लोग वहां रहेंगे तो उसके लिए एक छोटी छो, छोटी मोटी सिटी बसाई जाएगी, उसको टाउनशिप बोला जाएगा। और चौथा, इन सबको वहां रहने के लिए किस चीज की जरूरत होगी, पावर, इलेक्ट्रिसिटी। तो उसके लिए क्या बनाया जाएगा, एक सोलर, ध्यान से समझिएगा कैसा प्लांट, सोलर पावर प्लांट बनाया जाएगा। यानी कि गवर्नमेंट का फोकस सिर्फ और सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी पर है। ओके, ग्रीन, ग्रीन एनर्जी पर है। अब कोल वोल नहीं लगा रहे, पेट्रोलियम वगैरह का यूज नहीं करना, किसका यूज करना है, सोलर पावर प्लांट बनाया जाएगा। और उसकी कैपेसिटी कितनी होगी, 450 मेगावाट होगी। ओके, तो ये चार चीजें अभी वहां पर बनाई जाएंगी। इसको मैप में हम समझ लेते हैं, मैप में समझिए एक बार जरा, देखिए ये देखिए कहां कहां क्या क्या बनने वाला है। ओके, कहां कहां क्या क्या बनने वाला है इसको हम समझेंगे। देखिए इस एरिया में, इस एरिया में, इस एरिया में और इस एरिया में, अगर हमें इसको नंबर वन, इसको नंबर वन मार्क करूं तो इस एरिया में टर्मिनल बनेगा। ओके, इस एरिया में एयरपोर्ट, भाई टर्मिनल के बगल में ही एयरपोर्ट एयरपोर्ट फैसिलिटी भी होगी। भाई अगर आप दूर दूर बना दोगे तो कोई कंटेनर अगर यहाँ से यहाँ ले जाना तो फिर दिक्कत है ना। यहाँ अगर एयरपोर्ट बनाओगे तो कोई दिक्कत है। तो केवल सदर्न कोस्ट लाइन पे ही टर्मिनल और एयरपोर्ट क्या होंगे बगल बगल में। इसके लिए सोलर पावर प्लांट ये, सोलर पावर प्लांट ये है और ये है टाउनशिप। और ये टोटल एरिया अगर आप कोस्ट की अगर लेंथ डिस्टेंस अगर आप देखें तो ये हार्डली सेवन टू एट किलोमीटर होनी है। तो सात से आठ किलोमीटर के पूरे एरिया में लेंथ डिस्टेंस वाइज अगर हम बात करें, ये चार प्रोजेक्ट बनाए जाएँगे। एक टर्मिनल बनाया जाएगा, एक एयरपोर्ट बनाया जाएगा, एक township and last one is solar power plant. Okay, got it और नॉट? समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? Great Nicobar Development Plan चार चीजें उसके अंदर गवर्नमेंट बनाने की सोच रही है। क्या क्या? ये क्या क्या बनाने की सोच रही है? आईसीटीटी, आईसीटीटी एक, दूसरा एक एयरपोर्ट, तीसरा सिटी बसाएगी और चौथा क्या? सोलर पावर प्लांट बनाएगी। इसी को होलिस्टिक वे में क्या बोला गया है? Great Nicobar development plan. Okay, total area अगर हम डिफाइन करें इसको तो मोर देन 72,000 किलोमीटर से ऊपर जो है ये एरिया जो है वो गवर्नमेंट इसको क्या करेगी, ऑक्यूपाई कर लेगी जब ये चारों चीजें क्या बनाई जाएँगी। एरिया वाइज अगर हम देखें, एरिया वाइज तो एरिया जो है मोर देन 72,000 किलोमीटर और इसको किलोमीटर स्क्वायर इस तरह से मैपिंग होती है। ओके, तो इतने टोटल एरिया को गवर्नमेंट क्या करेगी, डेवलप करेगी। किसके अंदर? Great Nicobar Development Plan के अंदर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसमें कोई डाउट हो तो फिर आप क्वेरी कर सकते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, we will answer it. Okay, आगे बढ़ते हैं। आ, ये प्रोजेक्ट बनना कितने समय में है? ओके, इस पे हम थोड़ा चर्चा करेंगे। गवर्नमेंट ने इसके लिए जो अप्रूव किया है वो बोला है कि हम टोटल 72,000 करोड़ रुपीस जो है हम इसमें क्या करने वाले हैं, हम इसमें स्पेंड करने वाले हैं टोटल। और 30 साल के अंदर हम इस पूरे प्रोजेक्ट क्या करेंगे, तीन फेजेस में, 30 साल के अंदर तीन फेजेस में इस पूरे प्रोजेक्ट को हम जो है कंप्लीट करेंगे। ये गवर्नमेंट का प्लान है। और कितने रुपए लगने वाले हैं? 72,000 करोड़, बहुत बड़ा अमाउंट होता है। गवर्नमेंट जब कोई पॉलिसी बनाती है तो फ्यूचरिस्टिक होकर बनाती है, उसके लिए अब इसमें ऐड भी हो सकता है, समय बढ़ेगा, हमें डिमांड्स बढ़ेंगी, नीड्स बढ़ेंगी, तो वहाँ पर और डेवलपमेंट किया जाएगा। अभी बेसिक ये है कि नेक्स्ट थर्टी ईयर्स में इस प्लान को एग्जीक्यूट किया जाएगा और वहाँ पर चार जो चीज़ें मैंने आपको बताई, आईसीटीटी, एक सोलर पावर प्लांट, एक सिटी और एक ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट, उसको बनाने का गवर्नमेंट ने किया है और ये बनाया जाएगा। टोटल 30 सालों में ये प्लान पूरा एग्जीक्यूट होगा और उसके लिए अमाउंट टोटल कितनी जमा होने, 72,000 करोड़ रुपीस जो है उसमें स्पेंड होने वाले हैं। ओके, और कौन सा आइलैंड डेवलप हो रहा है ये ध्यान रखिए, पुराना भूलना नहीं है। कौन सा? ग्रेट निकोबार। कार निकोबार मत बोल देना, कार निकोबार नहीं, और कार निकोबार अलग है आइलैंड, ग्रेट निकोबार कौन सा? ग्रेट निकोबार। ओके, तो ग्रेट निकोबार जो आइलैंड है उसको हम क्या करने वाले हैं? डेवलप करने वाले हैं। अब भाई इसका फायदा क्या है, इससे होगा क्या, इससे क्या फायदा मिलने वाला है, कुछ फायदा है कि नहीं, क्या फायदा है भाई हमें भी बताओ, इससे क्या मिलेगा? सरकार ये कर रही है, इतना पैसा खर्च कर रही है, टैक्स पेयर्स का पैसा है, 72,000 करोड़ करें, क्या करना है? घूमने फिरने जाना है, मालदीव जाते हैं लोग घूमने, छुट्टियां मनाने, है ना, तो वहाँ के आइलैंड्स तो बहुत फेमस है, फुकेट जाते हैं, है ना, बैंकॉक आप लोगों का फेवरेट डेस्टिनेशन। तो सरकार क्या इसके लिए कर रही है, क्या मौज मस्ती के लिए बना रही है इस, इस आइलैंड को डेवलप कर रही? नहीं, गवर्नमेंट का ऐसा कोई प्लान नहीं है, सॉरी, है ना। तो गवर्नमेंट आपके मौज मस्ती के लिए नहीं बना रही है, गवर्नमेंट का विजन कुछ अलग है। क्या विजन है वो समझना है, बहुत ध्यान से समझना है। कोई भी कंट्री हो, जैसे मैंने आपको बताया, कोई भी कंट्री है दो ही चीज़ों में सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट करती है, उसका ध्यान रखती है। एक कि भाई मैं ज़्यादा से ज़्यादा रिवेन्यू अर्जित करूं, रिवेन्यू कमाऊं, ओके, रिवेन्यू इनकम होता रहे, और दूसरा पावर, स्ट्रेटेजिक, है ना, उसके स्ट्रेटेजिक उसके बेनिफिट होते हैं उसमें। उसको समझिए कि मेजर जो बेनिफिट्स हैं या तो वो इकोनॉमिक है और दूसरा स्ट्रेटेजिक है। ओके, ये दो ही मेजर उसके क्या हैं, गोल हैं जो वो अचीव करना चाहिए कोई भी गवर्नमेंट। और इंडियन गवर्नमेंट को कोई दिक्कत थोड़ी, और इंडियन गवर्नमेंट को पैसे की कमी है क्या? नहीं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा कमा, अ, हम, अ, रेवेन्यू कमाएं और उससे क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या स्ट्रेटेजी पावर को क्या करें, एकोमोडेट करें। यही है गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट भी यही चाहती है, हर कोई देश यही चाहता है, पाकिस्तान भी यही चाहता है, चाइना भी यही चाहता है, अमेरिका भी, अमेरिका के तो पूरी दुनिया में बेस बने हुए हैं, क्यों, क्या जरूरत है उसे दुनिया में चौधराहट करने की? भाई ये स्ट्रेटेजिक आपका इंपॉर्टेंस, कोई भी एरिया हो, अगर आपकी वहाँ पर प्रेजेंस है, आपकी वहाँ चलती है, तो आप एक क्या बन सकते हैं, सुपर पावर बन सकते हैं। और इंडियन ओशन क्योंकि हमारा एरिया है, हमारा इलाका है, और वहीं हमारी प्रेजेंस अगर कम पड़ गई और चाइना का एग्रेशन बढ़ गया और सारे देश चाइना की तरफ चले गए, तो फिर हमारा क्या होगा, है ना, हम पर कौन भरोसा करेगा। तो इसीलिए गवर्नमेंट के दिमाग में ये प्लान है और उसने ये दो एस्पेक्ट मेनली टारगेट किए। क्या कि अगर हम ग्रेट निकोबार एरिया को डेवलप करते हैं तो वहां पर अगर हम कंटेनर टर्मिनल बनाते हैं, एयरपोर्ट बनाते हैं, लोग आएंगे जाएंगे, कंटेनर शिप्स आएंगे, कंटेनर लोडिंग अनलोडिंग होगी, ओके, तो वहां पर क्या होगा, इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या होंगी, बम्प अप होंगे।
इकोनॉमिक एक्टिविटीज जब बम्प अप होंगी तो उससे क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा रिवेन्यू आएगा, रिवेन्यू क्या हो जाएगा, वो भी सरप्लस हो जाएगा, इकोनॉमी में क्या होगा, बेनिफिट होगा। ओके, इकोनॉमी के लिए भी बढ़िया है। जब आप पैसा ज्यादा इनफ्लो होता है, इकोनॉमी बढ़ती है, गुड फॉर कंट्री, ओके, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो एक तो टारगेट ये है, लेकिन इससे भी बड़ा टारगेट गवर्नमेंट का है strategic bump up. Okay, strategic presence को उस एरिया में बढ़ाना। मैंने बताया, देखिए जब आप आंसर फ्रेम करें या फिर बताएं तो हाँ ठीक है, एक वजह हो सकती है कि चाइना, लेकिन केवल चाइना को रोकने के लिए ही नहीं ना, और भी चीजें हैं, जैसे कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक्ट ईस्ट पॉलिसी, नाम सुनेंगे आप, अखबार अगर पढ़ते हो, द हिंदू पढ़ते हो तो उसमें एक वर्ड मिल जाएगा आपको हर हफ्ते, कहीं ना कहीं एक हफ्ते में एक महीने में मिल जाएगा, एक्ट ईस्ट पॉलिसी। ओके, पहले इसका नाम क्या था, लुक ईस्ट, पहले क्या था, लुक ईस्ट था। अब कब तक देखते रहोगे, देखने से कुछ नहीं, अब कुछ करो, है ना। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इस लुक ईस्ट का नाम बदल क्या कर दिया, एक्ट ईस्ट कर दिया। तो अब एक्ट ईस्ट पॉलिसी के थ्रू, मतलब पूर्व की ओर देखे, पूर्व की तरफ, मतलब ईस्ट की तरफ देखो, अभी तक हम किस पर रिलाय थे, वेस्ट कंट्रीज, वेस्टर्न कंट्रीज पर रिलाय थे। अब गवर्नमेंट ने ये बोला है कि वेस्टर्न कंट्रीज नहीं, अब आप क्या करें कि अब आप एक्ट ईस्ट मतलब ईस्टर्न कंट्रीज जो हैं उस पर क्या करें, फोकस करें। और उसके लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, पॉलिसी मेकिंग करती है, और उसी एक्ट ईस्ट पॉलिसी के अंदर भी हम इसको पुट ऑन कर सकते हैं। जब हम ग्रेट निकोबार आइलैंड को डेवलप करेंगे, उसको बनाएंगे, उसमें वहां पर डेवलपमेंट करेंगे, वहां पर फैसिलिटेशन देंगे, तो हमारे जो ईस्टर्न पेरिफेरल पर जो कंट्री हमारे दोस्त हैं, मलेशिया है, इंडोनेशिया है, हांगकांग है, वियतनाम है, लाओस है, कंबोडिया है, है ना, टोटल आसियान कंट्रीज सारे, या आप दूर तक भी जा सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया को भी टारगेट कर सकते हैं, है ना, ओशियाना रीजन को भी टारगेट, प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशन को भी टारगेट कर सकते हैं। तो उस पूरे एशिया, पूरे एरिया में, ईस्ट पूरे एरिया में आप क्या कर सकते हैं, अपनी स्ट्रेटेजिक प्रेजेंस को क्या कर सकते हैं, मजबूत कर सकते हैं। ओके, तो ये मेजर दो इंपॉर्टेंस हैं इस ग्रेट निकोबार डेवलपमेंट प्लान के। इसके अलावा और क्या हो सकते हैं साहब, इकोनॉमिक रीजन हो गया, स्ट्रेटेजिक रीजन भी हो गया, तीसरा होता है जियोपॉलिटिकल, जो है लिखा हुआ है जियोपॉलिटिकल रीजन, वही है राजनीति से प्रेरित है। भाई हम भी, हमारे यहाँ डेमोक्रेसी है, ऐसी आसपास के वहाँ के एरिया के और कंट्रीज हैं जहाँ डेमोक्रेसी है, कुछ में डेमोक्रेसी नहीं भी है। तो वहाँ के पॉलिटिकल सिस्टम, जियो ज्योग्राफिकल, पॉलिटिकल मतलब समझते होंगे आप लोग, तो उस एरिया के जियोपॉलिटिकल सिस्टम को समझने में ये प्रोजेक्ट क्या करेगा, हमारी हेल्प करेगा। ओके, मलेशिया से कैसे रिलेशन रखने हैं, ये तो अभी भी होता है, ऐसा नहीं कि हमारा अभी वहाँ पे रिलेशन नहीं, अभी भी रिलेशन है, लेकिन इसके थ्रू क्या होगा, हमारी प्रेजेंस बढ़ जाएगी। भाई आप अभी आप 1200 किलोमीटर, अब दिल्ली तो और दूर है, 1200 किलोमीटर तो चेन्नई है आ, मलेशिया से या फिर उससे। अब आप 1200-1500 किलोमीटर दूर बैठ के रिलेशन मेकिंग करते हैं, फिर आप क्या आएँगे, बिल्कुल एज पे आ जाएँगे, 150 किलोमीटर दूर बैठ के, तो आप ज्यादा अच्छे से उन देशों को समझ पाएँगे। वहाँ के ऑफिसर्स जो ऑफिशियल ज्यादा तेजी से फ्रिक्वेंटली आपस में क्या कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, आवाजाही होगी, तो उससे क्या होगा, उससे क्या होगा, एक दूसरे में समझ बढ़ेगी और एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन क्या होगा, बढ़ेगा। ओके, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है ये बात? तो ये जियो geopolitical relation, economic relation, strategic relation जो होंगे इंडिया और अदर कंट्रीज के बीच में क्या होंगे, एनहेंस होंगे। ओके, तो ये मेजर तीन रीजन अभी तक मैंने बताए इस प्लान के। इसका बेनिफिट क्या है Great Nicobar Development Plan का, क्या बेनिफिट? तो पहला बेनिफिट क्या है, रिवेन्यू बढ़ेगा, इकोनॉमिक एक्टिविटीज बढ़ेंगी। आप भी जा सकते हैं इन फ्यूचर वहाँ पे, हो सकता है गवर्नमेंट ने अभी प्लान नहीं किया, बाद में प्लान करेगी चलो ठीक है भाई ये पब भी खोला जाए, बार भी खोला जाए, है ना, यंगस्टर्स को बुलाया जाए, उनको मौका दिया जाए घूमने। अभी ऐसा कोई प्लान नहीं है। तो अब पहले इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी होगी तभी तो ये सब चीज होगा, है ना। जैसे अमेरिका ने एक शहर बना रखा है लॉस एंजल्स, केवल मौज मस्ती के लिए बना रखा है, डेजर्ट में बना हुआ है, फिर भी लोग जाते हैं, है ना। तो अभी नहीं है हमारे यहाँ, अभी ऐसा कोई प्लान नहीं है, ये इन फ्यूचर होगा तो होगा। इकोनॉमिक जो रिवेन्यू कमाना है अभी वो टर्मिनल्स के थ्रू हमें कमाना है। दूसरा स्ट्रेटेजिक रीजन है, तीसरा क्या है, जियोपॉलिटिकल रीजन है। इसके अलावा छोटे मोटे रीजन है, जैसे एक साइंटिफिक रीजन भी हो सकता है, एनवायरमेंटल पर्पज भी हो सकता है। मैं समझाता हूं कैसे हो गया कि भाई देखो 2004 में सुनामी आई थी, ओके, वो ग्रेट निकोबार आइलैंड का ही एक पॉइंट था, दैट इज इंदिरा पॉइंट। ये याद कर लो, लूसेंट में पढ़ा होगा, है ना, या कहीं पढ़ा होगा, इंदिरा पॉइंट एनसीईआरटी में पढ़ा होगा, ओके। ये इंदिरा पॉइंट जो है अब तो खैर डूब गया, जब सुनामी आई दिक्कत हुई, तो भाई तब वहाँ पर उतना साइंटिफिक रिसर्च नहीं होता। तो अब हम क्या काम करेंगे, वहाँ पर अपने साइंटिफिक रिसर्च बढ़ाएँगे, वहाँ पर अपना एनवायरमेंटल स्टडी बढ़ाएँगे, तो हम ऐसी आने वाली कलमाइटी से भी क्या हो सकते हैं इन फ्यूचर अपने आप को सेव कर सकते हैं। रिसर्च होगी तो उससे क्या होता है, बेनिफिट तो होता ही है ह्यूमन रेस को, ठीक है। तो ये भी एक मेजर बेनिफिट है, माइनर है, मेजर तो ये है, माइनर है, लेकिन बेनिफिट तो बेनिफिट है। जब वहाँ लोग रहेंगे, साइंटिस्ट रहेंगे, वहाँ रहेंगे, जो कुछ खोजी प्रवृत्ति के लोग होते हैं जिनको क्यूरियोसिटी होती है, वो जाते हैं, स्टडी करते हैं उस एरिया की, है ना। एनवायरमेंटल परस्पेक्टिव जैसे कोरल होती है, है ना, कोरल रीफ हैं, मैनग्रोव्स हैं, ओके, उनके बारे में नई नई फ्लोरा फोना, है ना, उनको जानना, उनको समझना, उनको कंजर्व करना, इन सब के बारे में क्या होगा, स्टडी बढ़ेगी, वहाँ लोग जाएँगे, नज़दीक से स्टडी कर पाएँगे। अभी तक नहीं जा पाते, गवर्नमेंट ने अभी उस एरिया को क्या करा हुआ है, एक तरह से बैन ही है, वहाँ जाने के लिए आपको बड़ी परमिशन लगती है, एक तरह से बड़ी दिक्कत है उस एरिया में, आप ऐसे फ्रीली मूव नहीं कर सकते जैसे आप अभी चलो चंडीगढ़ चलते हैं, ऐसे नहीं जा सकते आप ग्रेट निकोबार एरिया में। एक और पर्पस है, अभी इसमें मेंशन नहीं है लेकिन उसको आप मेंशन कर लीजिए, दैट इज.
ह्यूमन रेस जो वहाँ पर रह रही हैं, जो ट्राइब्स रह रही हैं, उनका भी क्या होगा, डेवलपमेंट होगा। तो सोशल डेवलपमेंट एक हम इसमें लिख सकते हैं, एक सोशल डेवलपमेंट भी वक्त के साथ उनका क्या हो, होगा। वैसे इस पे बहुत से लोग काउंटर भी करते हैं कि साहब आप वहाँ जाएँगे तो नई नई बीमारियाँ उन एरिया के लोगों को दे आएँगे, जैसा कि कॉलोनीज टाइम पीरियड पे फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज ने किया। और वहाँ के रहने वाले शोम्पेन और निकोबारी जो मैंने मेनली बताई आपको कौन कौन सी ट्राइब्स रहती हैं, शोम्पेन और निकोबारी, उनमें ये देखा भी जाता है कि जब वो बाहर के लोगों के टच में आते हैं, संपर्क में आते हैं, कॉन्टेक्ट में आते हैं, तो वो बीमार हो जाते हैं। लेकिन धीरे धीरे गवर्नमेंट उस पर क्या करती है, काम कर रही है, उनको वैक्सीनेट करेगी, धीरे धीरे उनके साथ रिलेशन मेकिंग करेगी और धीरे धीरे उनका भी सोशल अपलिफ्टमेंट होगा। भाई देखिए, गवर्नेंस एक वर्ड आपने सुना, गवर्नेंस में गवर्नमेंट का फोकस ये है कि जो सबसे दूर बैठा हुआ आदमी, भले ही वो वोट ना डाले, लेकिन उसके लिए भी काम होना चाहिए, है ना। तो that's the motto behind the good governance. और वही करने के लिए गवर्नमेंट एक तरह से ये प्लान भी लेके आई है कि भले ही वहाँ 200 लोग रह रहे हैं, 700-800 लोग रह रहे हैं, लेकिन डेवलपमेंट पर उनका उतना ही आ, हक है जितना दिल्ली के लुटियन दिल्ली में बैठने वालों का है। ओके, तो इसीलिए इन सब बेनिफिट्स के को हम ध्यान में रखते हुए ये समझेंगे कि इस पूरे डेवलपमेंट प्लान में गवर्नमेंट का political, economical, strategic, environmental purpose, social purpose, सारा पर्पस मिलाकर एक पॉलिसी गवर्नमेंट ने बनाई है और उसको नाम दिया है Great Nicobar Development Plan. समझ में आया? गुड। कोई दिक्कत हो, कुछ समझ ना आए तो आप लोग पूछ सकते हैं, क्वेरी पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में पूछिए, है ना, वहाँ आप आंसर किया जाएगा, आपके सवालों का आंसर किया जाएगा। अब जब भी कोई पॉलिसी बनती है तो कुछ विरोध करने वाले भी होते हैं, है ना, विरोध करने वाले भी होते हैं, तो कुछ कंसर्न्स भी हैं। कंसर्न्स क्या हैं भाई? कंसर्न्स ये हैं कि कंसर्न्स ये हैं कि अगर आप इतना बड़ा वहाँ डेवलपमेंट करेंगे तो उस रीजन में फ्रेजिलिटी बढ़ेगी, वहाँ पर क्या होगा, इकोलॉजिकल इम्बैलेंस होगा, होगा कि नहीं होगा, और वहाँ पर डिग्रेडेशन भी होगा। ये सबसे बड़ा कंसर्न। एनवायरमेंटलिस्ट जो हैं स्टडी करने वाले, उन्होंने बोला है कि वहाँ ऐसा करने से रन ऑफ बढ़ सकता है, सेडिमेंटेशन बढ़ सकता है, डिपोजिशन बढ़ सकता है, और वो ऐसे इंदिरा पॉइंट जो 2004 की सुनामी में सबमर्ज्ड हो गया, ऐसे नंबर ऑफ पॉइंट वहाँ बढ़ सकते हैं, कोस्टल लाइन नीचे जा सकती है, है ना। ये सब दिक्कतें वहां। जब इतना आप 72,000 करोड़ का प्रोजेक्ट लेके जा रहे हो, सोचिए आप कितना बड़ा वहाँ पर मेगा स्ट्रक्चर आप बनाने की सोच रहे होंगे। उन्होंने कहा है कि ये आइलैंड इसको सस्टेन नहीं कर सकते, ये कंसर्न्स है। इसके लिए एनवायरमेंट मिनिस्ट्री जो है एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट करती है, ईआईए करती है।
ठीक है, किया है गवर्नमेंट का ईआईए होने के बाद ही प्रोजेक्ट को अप्रूवल मिला है, लेकिन still there are some concerns कि भाई हाँ वहाँ पर अगर हम कुछ करेंगे, अभी आप, आप लोग जाते हैं जहाँ भी जाते हैं वहाँ पॉलीथीन फैला देते हैं, है ना, वहाँ पर पॉल्यूशन करते हैं, तो पॉल्यूशन वहाँ नहीं होगा, अभी तो वो जगह पॉल्यूशन फ्री थी, अब वहाँ होगा। कोरल रीफ्स क्या होंगे, डैमेज होंगे, मैनग्रोव्स क्या होंगे, उखड़ जाएँगे, है ना। और गवर्नमेंट ने तो खुद बोला है जो मैनग्रोव्स हम, अ, इसमें, अ, जो मार, अ, नष्ट हो जाएँगे उसकी जगह हम दोबारा से प्लांटेशन करेंगे। ठीक है, गवर्नमेंट ने बोला है तो अब करा जाएगा, जो होता है वो हर साल पेड़ लगाए जाते हैं, लेकिन वो हर साल लगाए हुए पेड़ एक महीने में सूख जाते हैं। जो नेचुरली हुआ है उसे काट के आप मैन मेड तरीके से प्लांटेशन करें, कितना सक्सेसफुल होगा अब आप लोग जानते ही है ना। लेकिन फिर भी कंसर्न है तो उसको बताना जरूरी है। तीसरा क्या है कि ये जो मैंने बताया मैनग्रोव्स और कोरल्स का क्या होगा, उनका क्या होना है, डिग्रेडेशन, ये एक मेजर एनवायरमेंटल, आ, कंसर्न है जो उस एरिया में होगा। कोरल रीफ्स जो वहाँ पर पाई जाती हैं, गल्फ ऑफ मन्नार जो श्रीलंका और तमिलनाडु के एरिया में यहाँ तक फैली, यहाँ फैली हुई हैं, कुछ उस एरिया में फैली हुई हैं, तो यहाँ वहाँ का पोल्यूशन बहता बहता इधर तो आएगा ही ना, जब कार्गो चलेंगे, शिप्स जाएँगे, तो इस पूरे एरिया में क्या होगा, पोल्यूशन। तो इस पूरे एरिया में ये एक मेजर दिक्कत है जिसके थ्रू क्या होगा, इस प्लान तो अच्छा है लेकिन उसके साथ साथ कुछ कंसर्न्स भी हैं, तो इसको भी हमें ध्यान में रखना चाहिए। कुछ पॉजिटिव है तो कुछ निगेटिव भी है, ओके, लेकिन निगेटिव कम है। अब आप गवर्नमेंट के लिए, जैसे गवर्नमेंट जब कोई प्लान लेके आती है तो वो यही कहती है कि भाई पॉजिटिव ज़्यादा है, निगेटिव कम है, है ना, तो उसी के थ्रू फिर पॉलिसी पे इम्प्लीमेंटेशन किया जाता है। तो यही एक मेजर, अ, थॉट है इसके पीछे कि इसके थ्रू जो है बेनिफिट्स ज़्यादा होंगे और जो डैमेज है वो, अ, कम है। और अगर डैमेज होगा भी तो जैसे हम सोलर पावर प्लांट लगा रहे हैं वहाँ पे, है ना, तो रिन्यूएबल एनर्जी है तो उतना ज़्यादा हार्म नहीं होगा, ओके, सोशल डेवलपमेंट होगा, ओके, तो ग्र-, उसके थ्रू क्या है जो हमारा अचीवमेंट्स हैं वो बढ़ जाएँगे रेदर देन डैमेजेस, ओके। तो ये, अ, जो मेजर पॉइंट्स हैं regarding to, uh, Great Nicobar Development Plan. कुछ इंपॉर्टेंट uh, जो हम देख सकते हैं कि कुछ major major, uh, facts regarding to Great Nicobar Island वो मैंने यहाँ मेंशन किए हैं, उसको आप देखिए कि जैसे ग्रेट निकोबार आइलैंड जो है उसका टोटल एरिया कितना है, टोटल एरिया 910 स्क्वायर किलोमीटर है, ओके। इसके अलावा जो, अ, उसमें टोटल अंडमान निकोबार आइलैंड्स हैं वो टोटल कितने आइलैंड्स का ग्रुप है, तो 836 आइलैंड्स का क्या है टोटल ग्रुप है। टोटल ग्रुप्स अंडमान निकोबार में मिलाकर कितने, 836, और उसमें से एक कौन सा है, ग्रेट निकोबार।
ठीक है। और ये बे ऑफ बंगाल, 10 डिग्री चैनल, ये सब लोकेशन आपको मैप में देखनी चाहिए कि ये कहाँ बे ऑफ बंगाल है, कहाँ 10 डिग्री चैनल है और आ, उनकी लोकेशन ये पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, ये कहाँ कहाँ है, ठीक है। इसके अलावा न, न, जो अंडमान आइलैंड्स हैं और निकोबार आइलैंड्स हैं तो उसको 10 डिग्री चैनल अलग तो करता है, लेकिन जैसे ये नॉर्थ अंडमान है, ये मिडिल अंडमान है, ये सदर्न अंडमान है और उसके बाद एक लिटिल अंडमान है और उसके बाद है कार निकोबार। तो 10 डिग्री चैनल यहाँ है। पिन पॉइंट पूछा जा सकता है कि 10 डिग्री चैनल किस किस के बीच है, तो लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में, ठीक है। तो यही कुछ फैक्ट्स हैं जो यहाँ पर मेंशन है, इनको आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा जब आप स्लाइड देखें, गो थ्रू हो इसके साथ तो ध्यान से इसको आप देखिएगा। कुछ और फैक्ट्स मैंने यहाँ मेंशन किए हैं, जैसे कि जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि जो ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर रिजर्व है उसमें जो इकोसिस्टम, वो मैंने बता भी चुका हूं कि वहां पर जो वेजिटेशन है उस वेजिटेशन का टाइप क्या है, ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट वहां पर मिलते हैं। ओके, ऐसे पेड़ जो हमेशा सदाबहार रहे, हमें कोई पत्तियां कभी ना गिरे, है ना, हमेशा उन पे पत्तियां रहें, ऐसे कहाँ मिलते हैं? जीरो, आप अगर ज्योग्राफी आपने पढ़ी हो तो zero degree to ten degree है ना, इस डिग्री नॉर्थ और टेन डिग्री नॉर्थ और टेन डिग्री साउथ, इस टोटल ट्वेंटी डिग्री लेटीट्यूड एरिया के बीच में कौन से फॉरेस्ट मिलते हैं? ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलता है। और मैंने आपको बताया ग्रेट निकोबार का लोकेशन क्या है, सेवन डिग्री नॉर्थ के आसपास है, तो वहां पर हमारे जो फॉरेस्ट होंगे उनका बिहेवियर कैसा होगा, ट्रॉपिकल वेट फॉरेस्ट होगा। माउंट थुलियर के बारे में हमने बात करी, उसकी टोटल हाइट 642 मीटर है। ओके, और वहां पर जो मेजर टू नेशनल पार्क्स हैं उनका नाम भी हमने, एक है कौन सा, Campbell Bay National Park and second one is Galathea National Park. बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछे जा सकते हैं, है ना। कैम्पबेल कैम्पबेल बे नेशनल पार्क कहाँ है, है ना, गलाथिया बे नेशनल पार्क कहाँ है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि भाई ये जो है ये ग्रेट निकोबार आइलैंड में है। तीसरा, एक बायोस्फीयर रिजर्व भी है, ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर, पूरे ग्रेट निकोबार आइलैंड का 85% एरिया या उससे भी ज्यादा गवर्नमेंट ने बायोस्फीयर रिजर्व में अभी तक क्या कर रखा था, रखा हुआ बायोस्फीयर रिजर्व में। तो उसके थ्रू वहां पर ह्यूमन एक्टिविटीज बहुत ही कम थी, ना के बराबर समझो आप। लेकिन अब गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट आया है तो उसमें कुछ छेड़छाड़ की जाएगी। तो इस छोटे से ग्रेट निकोबार आइलैंड में दो क्या हैं, नेशनल पार्क हैं और एक क्या है, बायोस्फीयर रिजर्व। मतलब टोटल तीन इंपॉर्टेंट जो साइट्स हैं वहां पर हैं जो आपको याद होनी चाहिए, Campbell Bay National Park, Galathea National Park और ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर रिजर्व। ये जो है उस एरिया में आपको देखने को मिलेगा। ओके, क्लियर है? ओके, इसके बाद जो ट्राइब्स हैं उसके बारे में मैंने बताया, एक ट्राइब है कौन सी, शोम्पेन ट्राइब, ओके, और दूसरी ट्राइब कौन सी है, निकोबारी ट्राइब, ओके। तो ये ट्राइब, ये दो मेजर ट्राइब्स हैं जो वहाँ पर रिसाइड करती हैं, ओके। तो ये पूरा ओवरव्यू है सोशल, पॉलिटिकल, ज्योग्राफिकल, है ना, और कि Great Nicobar Development Plan क्यों है, वहाँ के फैक्ट्स क्या हैं, वहाँ के इम्पोर्टेंट फिगर्स क्या हैं, फैक्ट्स क्या हैं, उसका क्या कंसर्न है, क्यों बनाया जा रहा है। तो इसको हम देखा, हमने आज इसको देखा है, इसको आप समझिए, देखिए और स्टडी कीजिए। कोई क्वेरी हो तो आप लोग पूछ सकते हैं, ओके। ओके, चलिए आज अभी के लिए ये टॉपिक क्लोज करते हैं, उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। Thank you.